नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MP exam news में। आज की इस वीडियो में हम 4 नवंबर 2021 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और आप सभी भाइयों बहनों को दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर हमेशा बनी रहे। और अगर आपको मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए जान लेते हैं कल के प्रश्न का उत्तर। प्रश्न था, अहिल्या घाट मध्यप्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, खरगोन जिले में। अहिल्या घाट मध्यप्रदेश के खरगोन जिले के महेश्वर में स्थित है। और बरमान घाट यह नरसिंहपुर जिले में है, सेठानी घाट होशंगाबाद जिले में और तिलवारा घाट जबलपुर जिले में स्थित है। चलिए शुरू करते हैं आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स। हमारा पहला प्रश्न है, देश का पहला रॉक शेल्टर कॉरिडोर मध्यप्रदेश के किस जिले के पास बनेगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, भोपाल के पास में। मध्यप्रदेश के भोपाल जिले के पास देश का पहला रॉक शेल्टर कॉरिडोर बनेगा। राज्य पुरातत्व सर्वेक्षण की ओर से सर्वे कराया जा रहा है और इस रूट में बेरसिया, विदिशा, रायसेन और सीहोर भी शामिल है। यह आप देख सकते हैं, इस पर आर्टिकल है कि भोपाल के पास बनेगा देश का पहला रॉक शेल्टर कॉरिडोर और इस रूट में बेरसिया, विदिशा, रायसेन और सीहोर भी शामिल है। और इसका भोपाल के साथ विदिशा और रायसेन का सर्वे हो गया है, अब सीहोर और राजगढ़ की साइट का सर्वे होना बाकी है अभी। यह हमारा अगला प्रश्न है कि प्रख्यात गांधीवादी विचारक डॉक्टर एस एन सुब्बाराव का हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध मध्यप्रदेश के किस जिले से है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, इनका संबंध मध्यप्रदेश के मुरैना जिले से है। हाल ही में मध्यप्रदेश के मुरैना जिले के प्रख्यात गांधीवादी विचारक डॉक्टर एस एन सुब्बाराव का निधन हो गया है। चंबल को दस्यु मुक्त यानी कि डाकुओं से मुक्त करने में एस एन सुब्बाराव का बड़ा योगदान है। उन्होंने 672 डकैतों को समर्पण कराया था। वो सुब्बाराव ने जोरा में गांधी आश्रम की स्थापना भी की थी। इन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है।
ये आप देख सकते हैं, यह है एस एन सुब्बाराव और इनका हाल ही में निधन हो गया है और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था और ये मध्य प्रदेश के मुरैना जिले के हैं। यह हमारा अगला प्रश्न है कि 31वीं राष्ट्रीय senior canoe sprint kayaking canoeing championship 2021 में मध्य प्रदेश वाटर स्पोर्ट एकेडमी की कावेरी ढीमर ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इन्होंने जीते हैं 7 स्वर्ण पदक, अकेली ने जीते हैं 7। सोचिए, 31वीं राष्ट्रीय senior canoe sprint kayaking canoeing championship 2021 में मध्य प्रदेश वाटर स्पोर्ट एकेडमी की कावेरी ढीमर ने कुल 7 स्वर्ण पदक जीते हैं। और मध्य प्रदेश की खेल मंत्री कौन है? यह है श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया। यह आप देख सकते हैं, इस पर sport and youth welfare department का ट्वीट है कि 31वीं राष्ट्रीय सीनियर केनो कयाकिंग चैंपियनशिप में कावेरी बनी गोल्डन गर्ल और इन्होंने इसमें 7 स्वर्ण पदक जीते हैं और ये हैं कावेरी ढीमर। और ये है मध्य प्रदेश की खेल मंत्री श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया। अगला प्रश्न है, 31वीं राष्ट्रीय senior canoe sprint kayaking canoeing championship 2021 में मध्य प्रदेश इस वाटर स्पोर्ट एकेडमी के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 29 पदक। इस प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश वाटर स्पोर्ट एकेडमी के खिलाड़ियों ने कुल 29 पदक जीते हैं और इनमें 12 स्वर्ण पदक, 12 रजत पदक और 5 कांस्य पदक शामिल हैं। और इन 12 स्वर्ण पदक में 7 स्वर्ण पदक तो अकेले कावेरी ढीमर ने जीते हैं। और महिला टीम इसमें ओवरऑल चैंपियन रही है एवं पुरुष टीम ओवरऑल रनअप रही है। ये आप देख सकते हैं, इस पर ट्वीट है कि मध्य प्रदेश वाटर एकेडमी के खिलाड़ियों ने 12 स्वर्ण, 12 रजत और 5 कांस्य पदक जीते हैं और इसमें महिला टीम ओवरऑल चैंपियन रही है। हमारा अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस विभाग द्वारा औषधीय पौधों का वितरण किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है मध्य प्रदेश आयुष विभाग द्वारा। मध्य प्रदेश आयुष विभाग द्वारा आयुष आपके द्वार कार्यक्रम के तहत औषधीय पौधों का वितरण किया जा रहा है। और जो भोपाल है इसमें प्रदेश का सबसे बड़ा हर्बल गार्डन भी बनाया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं, इस पर जनसंपर्क विभाग द्वारा जारी एक ट्वीट है, सॉरी ट्वीट नहीं है, पोस्टर है कि मध्य प्रदेश में अब आयुष आपके द्वार कार्यक्रम के तहत औषधियों का वितरण हो रहा है और ऐसे ही पूरे देश में लगभग 75 लाख पौधों का वितरण होगा। और ये जो कार्यक्रम है भारत सरकार के निर्देश अनुसार प्रदेश में आयोजित हो रहा है।
अब हम करेंगे मध्यप्रदेश करेंट अफेयर का रिवीजन कल के प्रश्नों का। हमारा पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने अगले पांच वर्षों में कितने सोलर पंप स्थापित करने का लक्ष्य रखा है? तो इसका सही उत्तर है option number B, दो लाख सोलर पंप। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले को विकलांग जन पुनर्वास सेवाओं के लिए सर्वश्रेष्ठ जिले के राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा जाएगा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, इंदौर जिले को। अगला प्रश्न है, सबकी योजना सबका विकास जन अभियान 2020-21 के अंतर्गत दो दिवसीय कार्यशाला का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है भोपाल में। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में नाइट शिफ्ट में भी अध्ययन किया जा सकेगा? तो ये किया जा सकेगा विक्रम विश्वविद्यालय में। ये हमारा अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के हाईकोर्ट का विस्तार अब किस हाईकोर्ट की तर्ज पर होगा? तो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का विस्तार अब दिल्ली हाईकोर्ट की तर्ज पर किया जाएगा। तो ये हमारा आज का प्रश्न, इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल नहीं है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान या माधव राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल नहीं है? इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें। और ये था हमारा आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।